અખિલ ભારતીય વિકાસ મંચ હોળી મિલન સમારોહ રાખવામાં આવ્યો. તમામ નાના મોટા કાર્યકરો તેમાં મોટી સંખ્યામાં હાજરી આપી હતી અને આમાં આવેલ મહેમાનોનું ફૂલથી તેમજ મોમેન્ટોથી સન્માન કર્યું હતું. આ સમારોહમાં ભક્તિ કીર્તન અને સન્માન સમારોહ પણ યોજાયો હતો.
આ સમારોહમાં મોટી સંખ્યામાં લોકો ઉપસ્થિત રહ્યા હતા અને આ સમારોહમાં દરેક નાના મોટા અલગ અલગ સમાજના લોકો હાજર રહ્યા હતા. આ સમારોહમાં ભક્તિ કીર્તન અને સન્માન સમારોહ પણ યોજાયો હતો, જેમાં પૂર્વ ગૃહમંત્રી ભારત સરકારના હિરેન પાઠક ખાસ હાજર રહ્યા હતા. નિકોલના ધારાસભ્ય જગદીશભાઈ પંચાલ, ધર્મ પ્રચાર ગુજરાત પ્રદેશ અખિલેશદાસ મહારાજ, મણિનગરના એમએલએ સુરેશભાઈ પટેલ, અમરાઈવાડીના એમએલએ હસમુખભાઈ પટેલ, શ્રીમતી મીનાબેન જોશી, ભરતભાઈ રમેશભાઈ દેસાઈ, પરેશભાઈ પટેલ, અનિરુદ્ધસિંહ ઝાલા, ભરતભાઈ પટેલ, મુખ્ય કોઓર્ડિનેટર અભયસિંહ રાજપૂત, શહેર કોઓર્ડિનેટર પણ હાજર રહ્યા હતા. Bureau report, N S Gujarat news, Ahmedabad.
Akhileshwar Das ji Maharaj ji, मेरे साथी सहयोगी, बहुत ही कर्मठ विधानसभा में और अपने क्षेत्र में जिनका अपना एक अलग नाम है, ऐसे अमराईवाड़ी के विधायक हसमुख भाई पटेल जी, पूरे उत्तर भारतीय विकास मंच के अध्यक्ष वीरेंद्र जी ठाकुर जी, हमारे ये जो हम लोग राजनीति में है, माफ करिए मैं सिर्फ राजनीति का उल्लेख उनका परिचय देने के लिए कर रहा हूँ, मगर हम राजनीति में चुंगी भाई है तो हमारे पीछे जो सबसे बड़ी मजबूत दीवार होती है वो हमारे काउंसिलर्स होते हैं और उनके पीछे खड़ी होती है पार्टी का संगठन। तभी खड़े होकर कोई सांसद बन सकता है, कोई विधायक बन सकता है। तो हमारे अनिरुद्ध सिंह झाला जी, काउंसिलर श्री और स्टैंडिंग कमेटी के सदस्य माननीय श्री हिरेन भाई यादव जी, बहुत ही मुझे यह स्मरण है उन्नीस सौ चौरासी से लेकर जब मैं पहला चुनाव वैसे तो पचहत्तर में लड़ा था कॉरपोरेशन में, जनसंघ के दीपक के चिन्ह पर, करीबन चौपन साल इस पार्टी में हुए हैं मुझे। और जब कोई नहीं था तब मैं दीपक के नाम पर चुनाव लड़ा और आप लोगों के समर्थन से जीता। तो गया प्रसाद जी उन्नीस सौ चौरासी में जब मैं विधानसभा लड़ा तब से मेरे साथी हैं। ऐसे ही मेरे साथी काउंसिलर भरत भाई परमादरणीय, जिनका अनन्य स्नेह मुझे स्मरण नहीं कब से है, भदौरिया जी, और चुंगी भाई, सभी के नाम मंचस्थ महानुभाव मंच पर बैठे हैं महानुभावों का मैं दे सकता हूं। आप जानते हो माहौल ऐसा है जहां हमें आने वाले दिनों में पूरे राष्ट्र के भविष्य के निर्माण करने के काम में जुटना है। तो लगातार मीटिंगें चालू है। रामदास जी, रामदास यादव जी, हाँ, राणा साहब और KARNI SENA के अध्यक्ष जी, तो मीटिंगों में जाना है। कल प्रधानमंत्री जी का पूरे देश भर में एक कार्यक्रम है, मैं भी चौकीदार उसकी, तो उसका भी आयोजन करना है हम सबको। उसके उसके कारण आप सब बीच के बीच से क्षमा चाहते हुए मैंने प्रोटोकॉल तोड़ा है। गुरुजी का आशीर्वाद दे करके मैं दो शब्द कहने के लिए खड़ा हुआ हूँ। तो सम्माननीय मंचगण, मेरे परिवार के अपने भाई और बहनों, मैं सब आप सबको अपना परिवार समझता हूँ, उत्तर भारतीय नहीं समझता। कहीं ना कहीं मेरे पूर्वज जुड़े हैं। <laughs> बेटे का रिश्ता तो अभी भी जुड़ा है कानपुर में। <laughs> तो अपनों से तो दूर कैसे रह सकता हूं। तो जब वीरेंद्र सिंह जी ने कहा कि आना है, मैंने कहा मैं आ पाऊंगा कि नहीं आ पाऊंगा, आ पाऊंगा कि नहीं आ पाऊंगा। पार्टी के कार्यक्रम बहुत होते हैं, फिर आने का सौभाग्य मिला। मैंने कहा ना कि लगभग पचपन साल, तिरपन से चौपन साल मुझे राज।
दे गुरु परंपराम। बोले सियावर रामचंद्र भगवान की। आज के इस उत्तर भारतीय विकास मंच के द्वारा जो कार्यक्रम हो रहा है उसके अध्यक्ष और हम सभी के गौरव जैसे माननीय श्री हरेन भाई पाठक जी, हमारे परम स्नेही श्री हसमुख भाई पटेल जी, माननीय उदयवीर भदौरिया जी, झोंगी सिंह जी, महेंद्र यादव जी, मंचस्थ पर KARNI SENA के अध्यक्ष गुजरात प्रदेश के, आपके ऊपर भी हम लोगों का बड़ा गौरव है। इसलिए KARNI SENA के अध्यक्ष जी के लिए खास।
अभी अभी हम सभी के बीच में डॉक्टर किरीट भाई जी आए हैं। फिलहाल तो हमारी सीट पे बैठ गए हैं, लेकिन कोई बात नहीं, मैं तो संत हूं, मेरी सीट भी आपके लिए छोड़ रहा हूं, आप बैठे। मंचस्थ तमाम कॉरपोरेटर बंधु, पत्रकार बंधु, स्नेहवती माताओं बहनों, आज के उत्तर विकास मंच का जो एक कार्यक्रम हुआ, मैं बैठा था तो बहुत सारी बातें वीरेंद्र सिंह के विषय में सोच रहा था। यद्यपि उन्होंने पहले ही बता दिया है कि उन्नीस सौ पंचानवे में जब इस इसका इस मंच का स्थापना हुआ तब हम लोग उसमें थे, और मैं तो मुझे याद है तो शायद उनको भी याद होगा कि हम लोग रेल रोको आंदोलन में भी साथ थे, केवल मंच पर नहीं पटरियों पर भी साथ थे। ऐसे कार्यक्रम में जहां जहां बुलाया गया वहां वहां गया, गली नुक्कड़ों पर। हसमुख भाई सुनिएगा, किरीट भाई सांभळजो। तो ये सारे कार्यक्रम हम लोग सब साथ किए उत्तर भारतीय विकास मंच का। लेकिन समय कम है, मैं क्या बोलूं, ये विषय रख करके एक बार और बोलता हूं। हमारे जो इस कार्यक्रम के अध्यक्ष जी बैठे हैं, माननीय श्री हरिन भाई पाठक, उन्होंने बड़ा परिचय पुराना दिया, लेकिन मैं आपको बताऊं, हम एक जगह रहते थे रायपुर में जिसका नाम है बड़ की पोल, वहां एक रणछोड़ जी का मंदिर था। मैं वहां रहता था, मैं महंत नहीं था, ये नित्य वहां आते जाते थे और मेरा परिचय हो गया। एक बार ये पचास सौ रुपया कोई दान पेटी में डालने के लिए दिए होंगे तो मैं बोला पैसे नहीं चाहिए। तो मुझे याद है, ये लगभग मैं समझता हूं तीस वर्ष से भी ज्यादा की घटना होगी, तो इन्होंने कहा महाराज जी ये रख लीजिए, पैसे के बिना कोई काम नहीं होगा, और ये कह करके वो पैसा मुझे दे दिए। उससे भी ज्यादा मैं जब महंत बना उस समय भी मेरे पास स्कूटर था और मैं इनके यहां चला जाता था। तो काम क्या था, उत्तर भारतीय कोई आए हो तो उनका टिकट कंफर्म कराने के लिए। फिर ऐसी स्थिति आई कि टिकट कराने के लिए जाना, इनका पूरा बुक ही लेकर के रखते थे अपने पास, कि जैसे किरीट भाई जी हैं, राजेंद्र सिंह राणा जी हैं, और बहुत सारे लोग मुझे बहुत बहुत गुजरात के कोने कोने में हम लोगों ने काम किया।
और यहां से दिल्ली तक जितनी पुरानी बातें हैं, बड़ा समय चाहिए कहने के लिए, लेकिन फिर भी सारी बातों का निचोड़ यहां बैठे बैठे जन जन के लोगों की आवाज जो मैं सुन पाया हूं और जो मैं जानता हूं, जो लोग मुझे मिलते हैं और मिल करके वो बात करते हैं तो वो यही बोलते हैं, हरीन पाठक जैसा कोई नहीं, हरीन पाठक जैसा कोई नहीं। एको हम द्वितीयो नास्ति, एको हम द्वितीयो नास्ति। मुझसे भी बड़े तर्क वितर्क होते हैं, मैं सुनता हूं। तो मुझसे पूछे क्यों हरीन पाठक ही और अन्य क्यों नहीं, तो मैं बोला उनको इसलिए हरीन पाठक कि धर्म के अनूठे अनुष्ठान के लिए, संस्कृति की पावन बिहान के लिए, राष्ट्र चेतना के अभियान के लिए, यानी हिंदी, हिंदू, हिंदुस्तान के लिए सारे अवरोधों को मिटा के रहेंगे, हम राम मंदिर बना के रहेंगे। इसलिए जरूरी है, इसलिए जरूरी है नेता। बहुत सारे लोगों को यहाँ बैठे शायद उनको बोलने का मौका न मिले, लेकिन मैं आपकी आवाज बन करके मैं कह रहा हूं, हम सबकी आवाज है और हम सब लोगों ने वर्षों से इस मिट्टी में रह करके, पसीना बहा करके, बिना किसी आशय।
कमलाकर सिंह राजपूत, बघेल कंस्ट्रक्शन, KARNI SENA उपाध्यक्ष गुजरात प्रदेश और उत्तर भारतीय विकास मंच कोर कमेटी अध्यक्ष। आज होली समारोह के उपलक्ष्य में जो यहाँ प्रोग्राम रखा गया कुशाभाऊ ठाकरे हॉल में, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष वीरेंद्र सिंह जी ठाकुर, अभय राजपूत जी, हम सब टीम मिल करके एक मिलन समारंभ रखा, जिसमें हर पार्टियां जो भी गुजरात में एक्टिव हैं उत्तर भारतीय विकास के नाम से, सभी को एकत्रित करके सबको एक करने की कोशिश की गई। और सबसे बड़ी बात यह थी कि यहाँ पे न कोई पॉलिटिक्स वाली भावना से प्रोग्राम नहीं रखा गया। इलेक्शन का दौर चल रहा है, लेकिन यहाँ कांग्रेस और भाजपा या अन्य पार्टियों की कोई भी चर्चा नहीं की गई। बहुत शांतिमय रीत से इस प्रोग्राम को संपूर्ण किया गया और काफ़ी तादाद में काफ़ी एजुकेटेड लोग यहाँ उपस्थित रहे और काफ़ी प्रोग्राम काफ़ी संपन्न रहा। इसी के साथ जय हिंद।
उत्तर भारतीय विकास मंच द्वारा आयोजित होली मिलन और सम्मान समारोह में उत्तर भारतीय जनता को यहाँ बुला के उनका जो सम्मान किया गया, मैं एक ही चीज़ कहना चाहूँगा कि मैंने जो देखा आज इस सम्मान समारोह के इस जगह पे, जो एकता उत्तर भारतीयों को एकत्रित करके इस मंच ने दिखाई है, जो बुद्धिजीवी लोगों को इन्होंने जोड़ा है और जो समाज के लिए ये योगदान दे रहे हैं, वो वाकई काबिल तारीफ़ है। मैं वीरेंद्र सिंह जी को इस मुहिम के लिए आभार व्यक्त करना चाहूँगा। मैं एक ही चीज़ कहना चाहूँगा आप सभी के माध्यम से, चाहे उत्तर भारतीय हो या पूरा भारत देश हो, आज इस राष्ट्र को आपकी एकता की ज़रूरत है। एकता बनाए रखें और राष्ट्र और समाज निर्माण में अपना योगदान देते रहें। जय हिंद, जय भारत, जय गरीब गुजरात।
मैं ठाकुर वीरेंद्र कुमार सिंह, राष्ट्रीय अध्यक्ष, उत्तर भारतीय विकास मंच। आज का कार्यक्रम होली मिलन समारंभ था और उसके साथ साथ समाज सेवियों का सम्मान था। जैसे कि होली उत्तर भारतीयों का नए वर्ष के त्यौहार के रूप में मनाया जाता है, तो उस होली मिलन के इस समारंभ में हम लोगों ने अपने इस समाज के जो समाज सेवी संस्थाएं हैं उनका भी सम्मान करने का प्रस्ताव किया और जिसके हमारे निर्णायक मंडल ने, हमारे कोर कमेटी ने और हमारे सभी पदाधिकारियों ने मिलकर इस प्रस्ताव को मंजूर किया। और आज हमको बड़ी खुशी है कि हमने इस AMDAVAD शहर के पैंतीस एक समाज सेवी संस्थाओं का सम्मान किया, उनको उचित सम्मानित करके उनको सम्मान दिया।
मेरा नाम अभय सिंह राजपूत है। मैं AMDAVAD उत्तर भारतीय विकास मंच का अध्यक्ष हूँ। मैं आपको उत्तर भारतीय विकास मंच के बारे में बताना चाहता हूँ कि वर्षों पहले वर्षों से गुजरात में रहने वाले उत्तर भारतीय के सभी लोग अपने रोजगारी के लिए गुजरात में आए। उनके विकास के लिए एक संगठन का आयोजन जिन, जिनका वीरेंद्र सिंह ठाकुर और दूसरे आगेवानी में की गई, जिसका मैं AMDAVAD का अध्यक्ष हूँ। और ये आज उत्तर भारतीय विकास मंच के की ओर से होली के पावन पवित्र पर्व पर उत्तर भारत का जो मेन त्यौहार है होली, उसके उपलक्ष्य में आज कुशाभाऊ ठाकरे हॉल C T M पे होली सम्मेलन समारोह और हमारे ब्राह्मण समाज हो, क्षत्रिय समाज हो, वणिक समाज हो, दलित समाज हो, मल्लाह समाज हो, सम, अनेक समाज के लोगों के जो हमारे मुख्य आगेवान हैं, उन सभी का एक सम्मान सम्मान करने का समारोह का आयोजन यहाँ किया गया, जिसमें सभी लोग बहुत ही उत्साह से यहाँ भाग लिए। भजन भगवान का नाम भी लिया गया, होली की एक दूसरे की मुबारकबाद दी गई, जिसमें कौमी एकता का भी दर्शन हुए। जात और पात भेदभाव भूलकर बहुत ही उमंग से होली महोत्सव मनाया गया, जिसमें हमारे गुजरात और ख़ास करके AMDAVAD में पूर्व विस्तार में रहने वाले सभी हिंदी भाषी अपने तन मन धन से आकर मुख्य जो लोग थे सभी लोग आए और उत्साह भर होली महोत्सव मना के आज हम एक दूसरे के दुख का सहभागी बने और गुजरात और देश हमारा विकास किस तरह से करे, कोई भी पॉलिटिकल राजकीय बात किए बिना हम लोग आज होली ये उत्सव मनाए हैं और एक दूसरे की को हम लोग शुभकामना दिए। और गुजरात में रहते हुए हम गुजरात की धरती का भी आभार मानते हुए जय जय गरवी गुजरात का नाद भी किए और गुजरात की ऋण उतारने के लिए हम लोगों ने शपथ भी ली। जय हिंद, जय भारत।